सबसे बड़ी बात है कि जम्मो कश्पीर में भारती जन्ता पार्टी एलेक्शन लड़ रही है जह मूरियत पे बलीब करती है अब पूरी तरह से election board में हैं तो election ठीक परकार से हो और भारती जन्ता पार्टी सबसे बड़ी party बन करके आए उसके लिए हमारी तयार election commission ने अचानक ये announce किया तो immediately party को step लेना है क्योंकि candidate को क्या वकाभी उन्होंने work out करना है भारती जन्ता पार्टी का parliamentary board होता है जम्मो कश्मीर में भी एक committee बनी है election की उसका में सदस्य हो ये हमारे कारिकरता तै करता है ब्रॉंड से मंडले देक्ष सबसे बड़ी बात है कि जम्मो कश्मीर में भारती जन्ता पार्टी election लड़ रही है जह मूरियत पर बलीब करती है देश के बड़ा who and cry करा opposition है लेकिन देश के वजीरे आजम और देश के वजीरे दाखला ने जो लोगों से commitment करी थी और Supreme Court का य जो भी वो था election होने जा रहा है और होफुली लोग हमें मौका देगे लगा किस तरह की सरकार आएगी पीजेपी की सरकार आने वाली है जो आने वाले election पीजेपी भरती जन्ता पार्टी को लोग मौका दें के सेवा करने का लेकिन इसी में अभी बयान बाजी की होना लोगोंने तै करा है application का लोग decide करते हैं जैसा कि हम जानते हैं कि process शुरू हो चुका है तो उसी संदर्म में इस परकार की बैठके अभी चलेगी आने वाले दिने में जो first phase, second phase, third phase इन सभी पर selection का सिलस्वा भी चलेगा तो उसी संबंद में ये जो meetings है रखी गई तो आज क् केंद्री ने नेत्यतों यहां पर आया है जिस परकार से 29 विश्यों पर बात होगी और ये भी है कि election committee की meeting होने के नाते सभी से मिलना जुलना होगा उसके बाद ही सभी की बात सुन करके इस सभाविक बात है कि अब हम पूरी तरह से election board में हैं तो election ठीक परकार से हो और भारत सभी ता अब इस पर में कुछ नहीं क्या से एक अमरतुला का बैान का बैयान है कि उन्हें कहा है कि अगर उनकी सरकार आती है तो पहला जो वो बिल आएंगे वो 307 को फिर से लाने का बिल है उसको वो बिल आएंगे क्या देकिस अपने लेना कोई बुरी बात नहीं है सपने पहले भी लेते रहे हैं, गुमरा करते रहें लोगों को ये हो जाएगा, वो हो जाएगा धारा 370 को उटे के बाद, हुआ तो कुछ नहीं, लेकिन ये कश्मीर में जो इस परकार के इनके दुकान दारी थी 370 को लेकर के, लोगों ने इसको नकार दिया है, तभी तो इनको हरा प्राइज को हटाया गए. विकास अधाफेट के इलेक्शन जो है, वो जिस डंग से इमिजिल इनॉंस होगे न, तो इतने एक्सपेक्टर नहीं था, कि इतने जल्दी होंगे, तो इस चीज़ को कौपाप करने के लिए, ये है कि सब नेतार लोगों को आना पड़ेगा, ताकि वो लिस्ट जो है के इन बूस्ट मिलेगा? अज़ देखिये, वो अपने एरिये के हमेशां अमेले भी रहें, मंत्री रहें, तो उनका इंपक्क्ट तो है अपने एरिये में, तो मुझे लगता है उसे अच्छा रहेगा, उसे फाइदा रहेगा अमारी पार्टी को. तो अप लिखते हैं जूर फद्री आयन जूसे फाइदा होगा है हा शूर जूर फाइदा होगा